नमस्कार, स्वागत करते हैं आज की बड़ी और मुख्य समाचार के इस वीडियो में। बिहार के पटना हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाते हुए कहा कि बिहार में जातिगत जनगणना नहीं कराई जाएगी और ऐसे में क्योंकि जातिगत जनगणना कराए जाने से नुकसान हो सकता है, इस बारे में रिपोर्ट कई लोगों ने दिया। इस बारे में कई लोगों ने पटना हाई कोर्ट को जानकारी दी कि आखिरकार किस तरीके से जातिगत जनगणना कराने से बिहार का नुकसान हो सकता है या हो रहा है। इस बारे में दी गई जानकारी के आधार पर पटना हाईकोर्ट ने मामले पर सुनवाई करते हुए दूसरे चरण के चल रहे गणना को रोक दिया और कहा कि अब जातिगत जनगणना नहीं होगी। ऐसे में क्या सचमुच जातिगत जनगणना नहीं होगी और क्या सचमुच जातिगत जनगणना ना कराने का ये निर्णय हाईकोर्ट का सुरक्षित रह पाएगा? बड़ा सवाल है। लेकिन इस सवाल के साथ जो बीजेपी के लोग हैं वो कह रहे हैं कि जातिगत जनगणना कराने का मंसूबा कभी भी बढ़िया था ही नहीं। जातिगत जनगणना कराना तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार तो चाहते ही नहीं थे। वो तो सिर्फ इतना चाहते थे कि कितने लोग अपने हैं और कितने लोग गैरों के हैं, इस बारे में चीज़ों को जाना जा सके और डिफाइन किया जा सके। लेकिन वह जाति की गणना कराना नहीं चाहते थे कितने लोग गरीब हैं, कितने लोग अमीर हैं, कितने लोगों का आय क्या है, ये नहीं होना चाहिए था और ये नहीं हुआ। हालांकि इन मामलों में लगातार कई बार सवाल उठते रहे हैं, सवालों का जवाब समेत कई चीज़ें समय समय पर आती रही, लेकिन आखिरकार सचमुच जातिगत जनगणना ना कराने का ये निर्णय सुरक्षित रह पाएगा? क्या जातिगत जनगणना ना कराने का ये निर्णय क्या सचमुच तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के लिए एक बहुत बड़ा जी हाँ श्राप साबित हो सकेगा? आइए समझते हैं। सबसे पहले लिए चलते हैं बिहार के हाईकोर्ट में, जहां इस मामले पर सुनवाई हुई। याचिकाकर्ता ने कहा कि जातिगत जनगणना कहीं से भी उचित नहीं है। अब भेद भावना और तमाम चीज़ों को छोड़ करके लोग चाहते हैं आगे बढ़ना, और इसमें अगर जातिगत जनगणना कराई जाएगी तो आज फिर से लोग एक एक जी हाँ सूत्र में बंधेंगे और अलग अलग सूत्र में बंधने के हिसाब से लोगों की विचार और विमर्श भी अलग अलग हो सकेंगे और इसका मज़ा नेता लेंगे। नेता अपने वोट में वोट बैंक के इस्तेमाल करने की बड़ी खूब राजनीति करेंगे और इसलिए इस सारी चीज़ों पर रोक लगानी जानी चाहिए। इस पर सुनवाई करते हुए पटना कोर्ट ने रोक लगा दी थी। लेकिन अब नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव साफ तौर पे कहते नजर आ रहे हैं कि बीजेपी की एक ऐसी षड्यंत्र, एक ऐसी साजिश जिस साजिश का शिकार हम सब हो रहे हैं, ऐसी षड्यंत्र और साजिश करके यह फंसाने की कोशिश हो रही है और इस तरीके से गणना को रोकने की तैयारी हो रही है। ये गणना को अगर रोका जाएगा तो कहीं से भी ठीक नहीं है। यह गणना तो गलत है ही नहीं, इस गणना को केवल गलत साबित किया।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है बाबा धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर के। बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री पटना में आ रहे हैं और रुकुंदीपुर समेत कई अन्य जगहों पर उनके कार्यक्रम स्थल तक जी हाँ रोडों को और तमाम व्यवस्थाओं को चुस्त तंदुरुस्त किया गया है। अब खबर के मुताबिक और सूत्रों के हवाले से मिल रही खबर के मुताबिक बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री की आगमन से पहले बिहार की राजधानी पटना में पूरी तरीकों से सभी जगहों की जाँच पड़ताल की जा रही है। बुलेट प्रूफ कार में उन्हें कार्यक्रम स्थल तक ले जाया जाएगा, जहां उनका कार्यक्रम होगा तहां जो है सुरक्षा दृष्टिकोण से देखते हुए उन्हें ले जाया जाएगा। लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री जो है इस बयान को देते नजर आए। उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छा है कि हम लोगों को बिहार की सरकार इतना प्रोटेक्ट कर रही है और हालांकि बिहार की एक तरफ जी हाँ सरकार जो है, सरकार कुछ लोग जो है जैसे तेज प्रताप यादव, वह घेरने की तैयारी में है। बागेश्वर धाम वाले बाबा को एयरपोर्ट पर घेरने की तैयारी में है। बड़ी खबर तो यह है कि आज एक बार फिर से संपूर्ण गर्मी ने नया नया रिकॉर्ड तोड़ रखा है। रोज़ाना गर्मी का एक नया रिकॉर्ड सामने आता है, एक नई कोशिश होती है गर्मी की और गर्मी ने रोज़ाना नया नया रिकॉर्ड बनाया है। ऐसे में मिली एक जानकारी के मुताबिक गर्मी को कम करने के लिए जी हाँ अब बारिश की संभावनाएं व्यक्त की गई है। मौसम विभाग ने बताया कि गर्मी कम होगी और इसकी संभावनाएं पहले से व्यक्त की गई है। अब गर्मी की संभावनाओं को देखते हुए, क्योंकि ज़्यादा जब ही टेम्परेचर जब ज़्यादा होता है उस वक्त जो है वो चीज़ें बदलती है और मौसम का जो चेन है वो सर्कुलेट भी इन्हीं सभी चीज़ों पे करता है। ऐसे में यह देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से जी हाँ बारिश कब और कैसे आएगी। लेकिन अगर इस बार बारिश ज़बरदस्त तरीक़ों से नहीं हुई तो आप ये जान लीजिए कि मार्च के महीनों से जो गर्मी ने नया नया रिकॉर्ड बनाना शुरू किया है, ये गर्मी बहुत बड़ा कुछ करेगी और बहुत बड़ा रिकॉर्ड हो सकता है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से जहां संपूर्ण ताकत के साथ 2024 की तैयारी में लगे हुए पार्टियों का कुछ लंबा वक्त हो गया है। ऐसे में इधर ममता बनर्जी ने कहा है कि 2024 में हमारी पार्टी और टीएमसी एक बड़ा रिकॉर्ड सेट कर चुकी है। टीएमसी का मतलब ही होता है कि रिकॉर्ड सेट कर और उसकी तमाम कोशिशों को करना। तो ये कोशिश रिकॉर्ड हुआ है कि टीएमसी जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में बेहतर उम्मीदवारी की, उसी तरीके से लोकसभा चुनाव में कई जो बीजेपी और कांग्रेस से नाराज चल रहे नेता, उन नेताओं को समर्थन में लाओ और तीसरा बड़ा मोर्चा बनाओ और विपक्ष का एक और नया चेहरा देने का प्रयास करो। अब तो टीएमसी की नेता ममता बनर्जी ही जाने कि पीएम मटेरियल अपने आप को बनाने में वह कितना योगदान और कितना सफलता प्राप्त कर पाएंगी, लेकिन उम्मीद बहुत सारी है उन्हें, क्योंकि उन्हें मुख्यमंत्री के बाद में प्रधानमंत्री तक पहुंचने की एक नई शुरुआत करनी है।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त आरसीपी सिंह को लेकर के। आरसीपी सिंह से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी और इसके साथ ही बताएँगे नीतीश कुमार से जुड़ी हुई। नीतीश कुमार को जातिगत जनगणना ड्रीम प्रोजेक्ट में से एक था। नीतीश कुमार जानते थे कि जातिगत जनगणना कितना इंपॉर्टेंट है और ऐसे वक्त में क्योंकि लोकसभा चुनाव है, उन्होंने रात दिन एक करके इस गणना को कराने की तैयारी की थी, लेकिन अचानक से इस गणना के रद्द किए जाने के बाद में साफ तौर पर कई चीज़ें स्पष्ट रूप से सामने आई। परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है बिहार सरकार को और बिहार सरकार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को इस मामले में एक नई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, एक नई कोशिशों का सामना करना पड़ रहा है और अब उन्हें सरकार के साथ जवाब देना पड़ेगा कि आखिर जातीय जनगणना का आवश्यकता क्या है, इसकी मतलब क्या है और इसको कराना क्यों जाना इम्पोर्टेंट है। ये नीतीश कुमार की सरकार बताएगी, क्योंकि नीतीश कुमार की सरकार ने बिहार में तेजस्वी यादव और खुद के समर्थन से इतने बड़े कदम को उन्होंने उठाने का काम किया था और इतने बड़े कदम से वह बहुत कुछ बदलना चाहते थे। बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से बीजेपी के सम्राट चौधरी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा है कि बिहार में मुगलों के नाम पर जो चीज़ें चली आ रही है इसे बदला जाएगा। हमारी सरकार बनेगी तो हम चीज़ों को बदलेंगे, हमारी सरकार बनेगी तो बिहार का कायाकल्प बदलेगा, बिहार का कायाकल्प हो जाएगा, क्योंकि बिहार में जो चीज़ें चल रही है और जिस तरीके से चीज़ें चल रही है वो कहीं से भी ठीक नहीं है। और इसके साथ ही नई जानकारी सामने आ रही है और इसके साथ उन्होंने जो भी जो भी जानकारियाँ दी है इससे नया नया रोज़ाना एक प्रयास हो रहा है। खैर, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट में, आप क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। फिर से बता देना चाहते हैं कि सम्राट चौधरी के बयान दिए जाने से स्पष्ट रूप से साफ हो चुका है कि वह बीजेपी को किसी भी हाल में नहीं चाहते कि बीजेपी किसी भी हाल में यहाँ पर हारे और इसीलिए बीजेपी के लिए वो छोटा बड़ा एक एक प्रयास, एक एक चीज़ों पर अपना फोकस करना शुरू कर दिया है उन्होंने और इसका फैसला होगा।